हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Adani power और Adani wilmar के शेयर के बारे में। उससे पहले दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत बड़ी रिपोर्ट के बारे में जो निकल के आई है। याद ही होगा आपको कि एक रिपोर्ट निकल के आई थी जिसमें कहा गया था कि अडानी ग्रुप के ऊपर बेहद ज़्यादा लेवरेज है, बेहद ज़्यादा डेट के अंदर ये कंपनी है। और अब उसी वापस से आ, कंपनी का या फिर आप कुछ भी कह लीजिए, ब्रोकरेज कह लीजिए, रिपोर्ट जो लाए थे उनकी तरफ से दोस्तों यहाँ पर फिर से एक और नई रिपोर्ट आती हुई देखने को मिली है। और कह सकते हैं कि वो जो रिपोर्ट है वो और इंटरेस्टिंग है because उन्होंने उसमें उन्होंने अपनी गलती मानी है। अब क्या गलती है ये आपको इस वीडियो में पता चलेगा, बट डेफिनेटली जो खबर निकल के आई है I think it's very positive. तो इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही जो अपडेट्स है वो सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों आपको याद ही होगा कि क्रेडिट साइट ने एक रिपोर्ट निकाली थी जिसमें उन्होंने साफ-साफ कहा था कि Adani ग्रुप के ऊपर काफ़ी डेट है, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि CreditSights find errors in debt report on Adani group firms. अब अपने आप में कह सकते हैं कि बहुत इंटरेस्टिंग बात है ये कि कोई एजेंसी पहले आपको एक रिपोर्ट निकालती हुई देखने को मिलती है, उसमें कहती है कि जिस प्रकार का इनके ऊपर डेट है इससे कंपनी बहुत ज़्यादा दिक्कत में आ सकती है आने वाले समय के अंदर। लेकिन अब दोस्तों यहाँ पर जो डेफिनेटली रिपोर्ट आती हुई देखने को मिल रही है वो उसके बिल्कुल विपरीत आ रही है। तो याद रखिएगा इसमें एक Adani power का नाम भी था। बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूँ कि Adani power भी यहाँ पे आपको जो कह सकते हैं कि करेक्शन होता हुआ देखने को मिला है उसकी डेट के अंदर। तो सबसे पहले देखिए क्या कहा है फिच ग्रुप जो क्रेडिट साइट यही है, बेसिकली उन्होंने कहा है कि उन्होंने एक कैलकुलेशन एरर्स जो रिसेंट डेट रिपोर्ट निकाली थी टू पावर और ट्रांसमिशन कंपनीज के ऊपर जो India's richest person Gautam Adani control करते हैं, उनके कन्वर्सेशन में साफ-साफ कहा गया है कि यहाँ पर जो रिपोर्ट आती हुई देखने को मिली है और कन्वर्सेशन जो मैनेजमेंट के साथ की गई है उसके मुताबिक इनके कैलकुलेशन एरर्स आती हुई देखने को मिली है। क्रेडिट साइट ने साफ-साफ कहा है कि जो late last month calling the conglomerate deeply over leverage और फ्लैग ये फ्लैगिंग कर रहे थे, यानी बेसिकली ये कह रहे थे कि बहुत रिस्क हो सकते हैं आने वाले समय के अंदर अडानी कंपनीज के अंदर। अब डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर जो आ, कह सकते हैं कि आंसर जो आता हुआ देखने को मिल रहा है इनका वो डेफिनेटली चेंज होता हुआ देखने को मिल गया है। उन्होंने कहा है कि management views that the group leverage is at a manageable level. अब अपने आप में बेहद इंटरेस्टिंग बात है ये। वो मानते हैं कि जो ग्रुप के अंदर डेट है वो एक मैनेजेबल लेवल पे है, यानी इतना कोई खास बढ़ता हुआ देखने को नहीं मिला है। प्लस उन्होंने ये भी कहा है कि that it expansion plans have not been mainly debt funded. उन्होंने ये भी कहा है कि जो एक्सपांड किया है कंपनी ने वो सिर्फ लोन लेकर नहीं किया है, डेट का मतलब तो बेसिकली लोन ही है। और ये भी कहते हुए देखने को मिले कि CreditSights said about the group that has announce deal worth billions of dollars this year alone. So जो डील्स भी अभी अनाउंस की है कंपनी ने वो अपने आप में बेहद इंटरेस्टिंग है, ये भी उनकी तरफ से साफ-साफ कहा गया है। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अडानी ट्रांसमिशन एक जो यहाँ पे एक कंपनी है, उस जो इस ग्रुप की कंपनी है, उन्होंने यहाँ पर चेंज किया है।
पहले दोस्तों जो बताया था वो बताया था कि 52 बिलियन रुपीस का एक एस्टिमेट जो है आता हुआ देखने को मिलेगा और पहले 42 मिलियन रुपीस उनके बिलियन रुपीस पहले उनकी तरफ से बताया गया था कि इतना एबिटा है कंपनी का। Adani पावर में उन्होंने जो ग्रॉस डेट एस्टिमेट है उसको कट किया है। पहले कितना बताया गया था 582 बिलियन रुपीस, राइट, कितना 582 बिलियन, अब कितना कर दिया है 489 बिलियन, ऑलमोस्ट 100 बिलियन से कम, ऑलमोस्ट 100 बिलियन बता रहा हूँ, राइट। तो आप समझिए कि यहाँ पर जो रिपोर्ट्स आती हुई देखने को मिलती है कभी कभार ये साफ साफ बताती है कि हर पे विश्वास अगर आप करेंगे तो गलत है वो। ये साफ साफ देखिए रिपोर्ट बता रही है, because अगर आप समझिए रिपोर्ट आने से पहले उसको परखा ना जाए, समझा ना जाए, कंपनी जो रिलीज़ कर रही है उसको पता नहीं है कि इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है, तो डेफिनेटली देखिए ये गलत बात है। और हम कह सकते हैं कि हाँ यहाँ पर डेट है, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट जितना वो मान के चल रहे थे वो उतना नहीं था, जितना उनकी तरफ से कहा गया उतना नहीं था, उससे कम आपको देखने को मिलेगा। ये साफ साफ उनकी तरफ से अब कह दिया गया है। तो ये जैसा मैंने कहा बहुत इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है। अब अगर बात करें Adani पावर के बारे में तो ठीक है, आज भली मार्केट्स में तेज़ी थी बट Adani पावर का स्टॉक इतना कोई खास नहीं कर पाया। चार सौ रुपये के लेवल के ऊपर मेंटेन है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तीन सौ निन्यानवे का आज का लो बनता हुआ देखने को मिला, बट ठीक है क्लोजिंग आती हुई देखने को मिल गई। और इस हफ्ते अगर आप देखेंगे तो स्टॉक थोड़ा सा कंसोलिडेट किया है चार सौ रुपये के लेवल्स के इधर, जो अच्छी बात है, कंसोलिडेशन आना चाहिए। लेकिन लास्ट एक महीने में तेज़ी तो मैसिव आई है उन्नीस परसेंट के आसपास की। सी Adani पावर जिन लेवल्स पर आपको मिल रहा है, I don't think कि यहाँ पर अभी भी ज़्यादा जगह दिखती है गिरावट की, क्योंकि मुझे लगता है कि जो कितना गिरावट होना था वो एक बार हो चुका। कंसोलिडेशन अभी आपको डेफिनेटली कंटिन्यू होता हुआ देखने को मिल रहा है। ज़रूर ये कहूँगा कि हाँ लेवल्स का ध्यान रखना पड़ेगा, because जो नीचे में एक सपोर्ट के तौर पर काम कर रहे हैं ये वाले लेवल्स, वो अपने आप में क्रूशियल है, because अगर ये ब्रेक हो जाते हैं नीचे में तो किसी को नहीं पता कि फिर कहाँ तक जाएगा। तो एक तीन सौ पचहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस जो है वो आप यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं फॉर ट्रेडर्स ओनली, इन्वेस्टर्स के लिए तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म होल्ड करने की सलाह होगी, because मुझे लगता नहीं है कि बेसिकली यहाँ से कुछ बहुत ख़राब होता हुआ देखने को मिलेगा। सी Adani पावर जिस प्रकार से अपने फाइनेंशियल्स बेसिकली बदलती हुई देखने को मिली है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, because किसी भी तेज़ी को अगर आपको प्ले करना है तो वो तेज़ी सिर्फ टेक्निकली नहीं बट फंडामेंटली होना ज़रूरी है। और अगर दोनों फंडामेंटली प्लस टेक्निकली का साथ हो तो अनडाउटेडली देखिए स्टॉक जो है वो बढ़िया करेगा। ज़रूर एक बहुत बड़ा नेगेटिव है वो है एएसएम की फोर्थ स्टेज में आना लॉन्ग टर्म की, ये एक दिक्कत आपको आता हुआ देखने को मिलता है। बट मुझे लगता है कि अगर आने वाले समय में इससे निकल जाता है, जो डेफिनेटली निकलता हुआ देखने को मिलेगा भी, अगर उससे जल्दी जल्दी निकलेगा तो I think यहाँ पे चीज़ें जो है वो फिर से और पॉजिटिव होती हुई देखने को मिलेगी। बट अभी फोकस किस पे करना है कि आपका लॉन्ग टर्म व्यू क्या है। अगर पावर कंपनीज के अंदर आप देखेंगे तो Adani पावर डेफिनेटली एक वैल्यूएबल पिक है जिसने अनडाउटेडली मैसिव रिटर्न दिए लास्ट एक साल के अंदर। बट यही है कि यहाँ से कंपनी कितना बढ़िया नंबर्स लगातार पेश कर पाती है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होगा देखने का, because याद रखिएगा स्टॉक जब आपको 2009 में लिस्ट हुआ था और आज अगर आप देखेंगे तो रिटर्न्स बहुत ज़्यादा नहीं है, 290% के रिटर्न ही ये सिर्फ जनरेट कर पाए। और 290 से भी आप अगर मैसिव देखेंगे रिटर्न्स जो है वो आपको लास्ट एक साल के अंदर ही आते हुए देखने को मिले। तो वो बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि कंपनी का जो नंबर्स है वो लगातार मेंटेन रहे, कंपनी के जो नंबर्स है वो लगातार इसी प्रकार से रहते हुए देखने को मिले, तभी देखिए कंपनी जो है वो बढ़िया कर पाएगी।
फ्रेंड्स, अब बात करें Adani wilmar के बारे में, तो लास्ट एक महीना मैं कह सकता हूं कि Adani wilmar के लिए बहुत खास रहता हुआ देखने को नहीं मिला, 4% की तेज़ी है, लेकिन इस हफ्ते अगर आप देखेंगे तो कोशिश हुई है तेज़ी की, 700 के नज़दीक पहुंचता हुआ देखने को मिला है। बट आज यहाँ पर भी एक फॉल आता हुआ देखने को मिला। प्लस सबसे बड़ी बात क्या है कि दिन के लोस की तरफ बंद हुआ, 695.10 का आपको देखने को मिलेगा आज का लो है, और 695.50 पे आपको देखने को मिलेगा, 3.30 पे ट्रेड कर रहा था। तो आज तो लोस पे बंद होता हुआ देखने को मिला, इसमें कोई डाउट नहीं है। But most important thing Adani wilmar के अंदर मुझे यही लगती है कि अगर आप कंपनी के अंदर बने हुए हैं तो याद रखिएगा ये भी एक लॉन्ग टर्म वाली पिक है, क्योंकि जिस प्रकार से, अ, एडिबल ऑयल इंडस्ट्री बेसिकली दोस्तों इंक्रीज़ कर रही है, मुझे नहीं लगता कि देखिए ज़्यादा दिक्कत आनी चाहिए इसके अंदर भी। ज़रूर देखिए अभी जो रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ वो एक कॉन्सिक्वेंस आता हुआ देखने को मिला, बट आई थिंक एक शॉर्ट टर्म वाली चीज़ है। लॉन्ग टर्म के अंदर आई थिंक चीज़ें जो है वो वापस से आपको सॉर्ट आउट होती हुई देखने को मिलेगी। तो इनका जो प्रोडक्शन, अ, होता था या फिर कहूँ जिस प्रकार से ये इंपोर्ट करते थे रशिया से, यूक्रेन से, वो नॉर्मली आपको चलता हुआ देखने को मिलना चाहिए। तो मेरी सलाह यही है कि, अ, जो चीज़ें हैं वो आने वाले समय में वापस से सुधरती हुई देखने को मिलेगी। एंड आई थिंक जो मेजर इम्पैक्ट आना था वो आ चुका। बट यही है कि अगर आप कोई ट्रेडर है तो उनके लिए ज़रूर एक स्टॉप लॉसेस यही है कि अगर आप लास्ट एक महीने में देखेंगे जहां बार बार सपोर्ट लिया है वो एक ही लेवल है जो है करीबन छः सौ पचास रुपये के नज़दीक का, वो एक स्टॉप, अ, लॉस बहुत ज़रूरी है। वो नीचे में टूटता है तो गिरावट बन सकती है, ऊपर में रेजिस्टेंस ज़रूर है 730 720 के आसपास, वो एक बार क्रॉस हो जाता है तो हमको 800 रुपये के लेवल्स की तरफ स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को ज़रूर मिलना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। आपका क्या मानना है Adani power के टारगेट्स के बारे में, Adani wilmar के टारगेट्स के बारे में कमेंट करके बताइएगा। Thank you friends for watching this video.